हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Oppo F25 Pro phone में आप लोग delete photo wapas kaise ला सकते हो। अगर आपके पास एक Oppo F25 Pro phone है और इस फ़ोन में जो है आपको डिलीट किए हुए फ़ोटो को वापस लाना है। अगर आपके फ़ोन में कुछ फ़ोटोज़ ऐसे हैं गाइस जिनको आप लोग रिकवर करना चाहते हो, आपने डिलीट कर दिया था गलती से, या अगर आपका जो फ़ोटो का एल्बम है यहाँ पर से डिलीट किया था तो इसको कैसे वापस लाएंगे, या अगर आपने फाइल मैनेजर से फ़ोटो को डिलीट किया था तो उसको कैसे आप लोग वापस लाएंगे, आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। डिलीट किए फ़ोटो को वापस लाने के लिए आपको सबसे पहले जो अपने इस फ़ोटोज़ के ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद अगर आपने यहाँ पर से कुछ इस तरीके से फ़ोटो को डिलीट किया था तो इसको वापस कैसे लाएंगे? वापस लाने के लिए आपको एल्बम्स में आना है और नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे मिलेगा recently deleted का ऑप्शन, तो इस recently deleted पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको फ़ोटोज़ देखने को मिलेंगे गाइस। तीस दिन के बाद या यहाँ पर से भी वो फ़ोटो डिलीट हो जाएगा। तो तीस दिन के पहले आपने जो भी फ़ोटो डिलीट किया था वो सब यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो जो भी फ़ोटो आपको रिकवर करना है उसको ऐसे सिलेक्ट कर लेना है और रिस्टोर का ऑप्शन है, रिस्टोर पे क्लिक करके रिस्टोर कर देना। ऐसा करते ही जो फ़ोटो है गाइस वो आपके फ़ोटो के एल्बम पे वापस आ जाएगा, देख सकते हैं आप लोग। उसके बाद आपको ओपन करना है अपने फाइल मैनेजर को। फाइल मैनेजर ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर भी recently deleted का ऑप्शन मिलेगा। तो जो भी फ़ोटो आपने फाइल मैनेजर से डिलीट किया था गाइस, फ़ोटो या वीडियो जो भी है डिलीट किया था फाइल मैनेजर से, तो recently deleted पे क्लिक करेंगे तो तीस दिन के पहले की फ़ोटो वीडियो आप लोग यहाँ पर से सेम उसी तरीके से रिस्टोर कर सकते हो, वापस ला सकते हो। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Oppo F25 Pro phone में डिलीट किए फ़ोटो को वापस ला सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।